तो आप मेरी वीडियो के टाइटरल देखकर समझी गए होंगे कि आज हम मंडाला आर्ट के बेसिक पैटरन सीखेंगे आप सभी व्यूवर्स की डिमांड ठीकी मंडाला आर्ट के इजी पैटरन की हैप से हम कैसे ब्यूटिफुल मंडा बना सकते हैं तो आईए शुरू करते हैं आप मंडाला पैटरन सीखने के लिए मेरी तरह ड्रोइंग शीट पर ग्रिड लाइन भी बना सकते हैं या फिर मैट नोटबुक का भी यूज कर सकते हैं आप शुरू में प्रैक्टिस के लिए कोई भी ब्लैक पैन यूज कर सकते हैं चोटे ग्रिड में चोटे पैटरन और बड़े ग्रिड में बड़े पैटरन के हम बड़े पैटरन पे कंप्लीट करते हैं हम एक ही पैटन की हेल्प से अलग-अलग डिजाइन भी बना सकते हैं मैंने आपके साथ इस वीडियो में बहुत से डिजाइन शेयर किये हैं आई होप आपको पसंद आएंगे अब आप देखेंगे कि नेक्स पैटन में मैंने जिगजग लाइन बनाई है जिसमें मैंने फर्स्ट पैटन में स्लाइन लाइन और सेकेंड में मैंने स्टेट लाइन बनाई है स्टेट लाइन में भी आप वर्टिकल और होरिजेंटल लाइन बना सकते हैं ऐसे ही जिगजग में भी आप बहुत सारे पैटन्स बना सकते हैं लीफ पैटन बनाया है वैसे तो लीफ पैटन बड़े पैटन में बनाया जाता है लेकिन आप गृट के हिसाब से उसे छोटा भी बना सकते हैं और उसके अंदर छोटे डिजाइन फिल कर सकते हैं आपके मंडला सुन्दर और एडवांस लगेगी हम लीफ पैटन को छोटा ओवर्लैप किया है और ओवर्लैपिंग के बीच में जो स्पेस आया है उसमें मैंने वर्टिकल लाइन यूज करके उसके अंदर एक डिजाइन फिल किया है यह आप अपनी मंडला में फिल कर सकते हैं आप जितनी जादा प्रेक्टिस करेंगे आपको उतने जादा डिजाइ ग्रिट की हेल्प से आपके पैटर्ण इकुल बनते हैं और आप पैटर्ण इजली बनते जाते हैं आप ग्रिट की हेल्प से ऐसे ही छोट-छोटे पैटर्ण बना सकते हैं हम इंटरनेट पर कुछ हाट पैटर्ण भी देखते हैं लेकिन वो प्रिंटेबल होते हैं अगर आ आपको easy pattern की practice करने होगी फिर दिरे दिरे हम hard pattern भी बनाना सीख जाएंगे इस सीरीज की next वीडियो में मैं आपको कुछ hard pattern बनाने सिखाऊंगी जब तक वो वीडियो आती है तब तक आप डेली इन patterns की practice कीजिए अगर आप डेली छोटे patterns की practice करते हैं तो आपके लिए बड़े और hard patterns बनाने easy हो जाएंगे और आपके मंडाला patterns में clearness और sharpness आएगी और आप easily अपनी मंडाला भी complete कर पाएंगे आपकी speed भर जाएगी और आपके मंडाला जल्दी पूरी होगी आपके मंडाला इससे सुन्दर भी बनेगी आपको अपनी मंडा छोटे pattern से start करकर बड़े pattern पर खतम करनी बस आपको यह दियान रखना है कि आपके pattern की symmetry equal हो आपको हमेशा छोटे से बड़े pattern की तरफ जाना है अगर आप बड़े मंडाला patterns पहले बना देंगे तो आपकी मंडाला उतनी ज़्यादा सुन्दर नहीं लगेगी इसलिए आप हमेशा दि अपने YouTube चाइनल के community post में और भी मंडा के basic patterns प्रोवाइट करा दूंगी आप बहाँ पे जाके उन्हें देख सकते हैं आपको pattern की practice daily करनी है आपको नए नए pattern ढूनने हैं उनके daily practice करनी है जिससे आपके pattern और sharp और equal हो जाएं देखिए मैंने 13 pattern बनाए हैं आप इसे जादा भी बना सकते हैं आप डेली इन पंडाला पैटर्ण की practice कीजिए और अपने practice की हुए मंडाला पैटर्ण को आप मेरे साथ मेरी इंस्टाइडी पर भी शेयर कर सकते हैं मेरी इंस्टाइडी है हर्शी का creations 05 जिसका link मैं description में add कर दूंगी और वहाँ पर आपको मैं और मंडाला पैटर्ण भी प्रोवाइड करा दूंगी तो आपको हमारे वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक चाइनल को सस्क्राइब जरूर कीजिएगा तो अब आप practice कीजिए इन सब पैटर्ण की मिलते हैं next वीडियो में ओके बाई